नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant ज्ञान के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मित्रों, आज जो है आपको सुबह की एक अपडेट देना चाहता हूं। आप सभी लोग जो है UPSSSC से संबंधित जो पेट पर आधारित पहली विज्ञप्ति जारी हुई है, कल ही शाम को आप लोगों ने देख लिया होगा। लेकिन उसके बाद जो लेखपाल भर्ती का विज्ञापन मोस्ट अवेटेड है और सिपाही भर्ती का विज्ञापन जो मोस्ट अवेटेड है, क्या इसके बाद आपको वह वैकेंसी नज़र आ रही है, उस पर हम बात करेंगे। और बेसिकली पेट पर आधारित जो पहला विज्ञापन जारी हुआ है उसकी भी हम बात करेंगे, ठीक है। और लेखपाल भर्ती में ले, लेखपाल भर्ती में शामिल होने के लिए कितने परसेंटाइल आपका स्कोर होना चाहिए, अब यह लगभग लगभग स्पष्ट हो चुका है हमारे ख्याल से। और अब आप भी स्पष्ट कर चुके होंगे कितने आ, मतलब कितने कम से कम पर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को बैठाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए, आप सभी लोग जानते हैं जो 9212 पदों के लिए एनएम की वैकेंसी थी, जिसे मात्र और मात्र लड़कियां ही फॉर्म डाल सकती हैं, महिलाएं ही फॉर्म डाल सकती हैं, उनके लिए जो है आवेदन कल से जारी हो चुका है और 5 जनवरी तक आवेदन चलेगा, ठीक है। 5 जनवरी तक आवेदन चलेगा। इसे हम पढ़ के सुना देते हैं, उसके बाद हम लेखपाल भर्ती और सिपाही भर्ती की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिलाओं के 9212 पदों के लिए भर्ती बुधवार से आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। आवेदन की प्रक्रिया 5 जनवरी तक किया जाएगा, संशोधन 12 जनवरी तक किया जाएगा। आयोग के सचिव आशुतोष मोहन अग्निहोत्री ने विज्ञापन जारी कर दिया गया है। आवेदन व फीस जमा करने की अंतिम तिथि 5 जनवरी 2022 रखी गई है। आवेदक अपने आवेदन की प्रिंट आउट तब तक नहीं ले सकेगा जब तक वह उसकी फीस समायोजन बैंक द्वारा नहीं कर दिया जाता है। इसलिए अभ्यर्थी द्वारा बैंक से शुल्क का समायोजन 5 जनवरी तक या इससे इसके बाद 7 दिनों तक 12 जनवरी तक किया गया है। अर्थात 12 जनवरी तक अगर बैंक से आप फीस जमा करते हैं तो 12 जनवरी तक आप ये चीज़ें सब कुछ कर लीजिएगा, ठीक है। अब बेसिकली हम एनएम के बारे में बात करने नहीं आए हैं कि एनएम की योग्यता क्या है, एनएम में किस तरीके से होगा, ठीक है। इसके लिए आप विस्तृत विज्ञापन आयोग की वेबसाइट पर जाइएगा, U P triple S C dot G O V dot in, वहाँ पे जाइएगा और इसका विस्तृत विज्ञापन आप देख लीजिएगा। और इसका विस्तृत विज्ञापन मैं इसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर भी दे दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हैं किस तरीके से इसका आवेदन होगा, कि कौन कौन से लोग इसमें योग्य होंगे। हम इसके आवेदन की बात करने नहीं आए हैं, इसके आवेदन से क्या निष्कर्ष निकलता है उसके बारे में हम बात करने आए हैं, लेखपाल भर्ती के बारे में। मित्रों, आप सभी लोग जो हमें जानकारी प्राप्त हुई है, कल के बाद जो जानकारी मिली है, आपको भी लगभग अगर नहीं मिली है तो समझ लीजिए, आज 16 तारीख हो गया है। 16 तारीख से 20 तारीख के बीच में किसी भी समय आपके लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा सकता है। और जिस तरीके से आप लोग देख रहे हैं, मात्र 5 जनवरी तक ही, मात्र 5 जनवरी तक ही आपको जो है मौका दिया गया है ऑनलाइन करने के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी जल्दी में सरकार है। तो शायद स्वास्थ्यकर्मी की परीक्षा ना कराई जाए, मतलब कि शायद स्वास्थ्यकर्मी की परीक्षा, क्योंकि प्रियरिटी लेखपाल की है। पहले स्वास्थ्यकर्मी का सिलेबस जारी कर दिया गया था, पहले स्वास्थ्यकर्मी वाला मैटर मतलब कि विज्ञापन जारी कर दिया गया, उसमें कोई संशोधन संशोधन की प्रक्रिया नहीं थी। पिछले नियमावली पर ही उसका मतलब कि स्वास्थ्यकर्मी वाला आवेदन आवेदन आया है। और इसमें क्या था, इसमें जो है ट्रिपल सी वाला मैटर था, काफ़ी दिन तक फंसा रहा, नहीं तो अभी तक विज्ञापन आ गया होता है ना। पहले ही कैबिनेट निर्णय कर देता कि भाई ट्रिपल सी नहीं लेंगे तो ट्रिपल सी लेखपाल भर्ती विज्ञापन बहुत जल्दी आ जाता, लेकिन इसमें ट्रिपल सी वाला मैटर फंसा दिया गया और यह भर्ती विज्ञापन डेली की डेली डिले डिले होता चला गया, ठीक है। तो 16 से 20 दिसंबर के बीच में आपका विज्ञापन कभी भी आ सकता है और आपका जो विज्ञापन होगा ज़्यादा से ज़्यादा हमें लगता है कितना दिन आपको मिलना चाहिए, आपको जो है 20 दिन केवल मिलेगा, मात्र 20 दिन मिलेगा। अगर 20 दिसंबर को आपका विज्ञापन आता है तो 20 जनवरी तक आप जो है विज्ञापन में आवेदन कर पाए, 20 जनवरी करें, 10 जनवरी तक आप कर पाएंगे आवेदन, 10 जनवरी तक, ठीक है। 10 जनवरी तक आप आवेदन कर पाएंगे, 15 जनवरी तक लास्ट सबमिट वमिट डेट कर देंगे। उसके बाद जो आपको टाइम मिलेगा, अगर सरकार चाहेगी परीक्षा कराने के लिए तो परीक्षा भी करवा सकती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। आप यूपीपी यूपीपी की जो उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की परीक्षा हुई थी, आप समझ सकते हैं उसमें मात्र 35 से 40 दिन मिला था, 35 से 40 दिन, उससे ज़्यादा टाइम नहीं मिला था। और उसी तरीके से यहाँ भी होने वाला है, बहुत ही जल्दबाजी में बहुत ही जल्दी से लेखपाल भर्ती की परीक्षा की प्रक्रिया कराई जाएगी। मैंने कल भी बताया था कि 90% उम्मीद है कि यह परीक्षा होगी, ठीक है। और यह परीक्षा जो है फरवरी के लास्ट तक कराने की हर हाल में संभावना रहेगी, फरवरी के लास्ट तक, क्योंकि यह भर्ती जो है मोस्ट अवेटेड है। और यह भर्ती जो है 2017 से जब से सरकार बनी है तब से इस भर्ती की इस भर्ती पर कुछ ना कुछ अपडेट जो है सरकार की तरफ से आता रहा और कभी भर्ती पूरी नहीं हुई है। तो इस वजह से विधानसभा चुनाव पे सरकार खड़ी है तो अपने वादों वादों को पूर्ण करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी, कोई भी सरकार हो ऐसा करती है, है ना। तो ऐसी कुछ संभावना जो है दिसंबर के महीने में आपको मिल सकती है। और हाँ, जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के बारे में आप लोग ज़्यादातर पूछ रहे थे, भैया उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती के बारे में मैं बता दूं, विज्ञापन जो है कुछ भी लोग आपको कहें कि विज्ञापन नहीं आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, विज्ञापन आएगा, ठीक है। इसकी संभावना जो है 99.99% है विज्ञापन आएगा। लेकिन जो परीक्षा वाली संभावना है, परीक्षा वाली संभावना 99 पर नब्बे परसेंट है परीक्षा इस वर्ष नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि लेखपाल भर्ती की ही परीक्षा में काफ़ी विलंब हो सकता है और इसकी परीक्षा जो है कराना मुश्किल है। तो यह चुनावी भर्ती के रूप में सिपाही भर्ती आपको देखने को मिलेगी, जो यूपीपी की भर्ती है चुनावी भर्ती बनाया जाएगा, और जो लेखपाल भर्ती है वो मोस्ट अवेटेड भर्ती, इस वजह से उसे जो है हो सकता है कि परीक्षा उसकी करा ली जाए, लेकिन इसकी परीक्षा बहुत ही मुश्किल है। आपके सामने विकल्प यह है कि अगर आप लेखपाल भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, यूपीपी की तैयारी दोनों कर रहे हैं, तो आपके सामने दोनों मौका है। लेकिन अगर आप लेखपाल भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं है, पेट आप नहीं दे पाए हैं, तो आप जो है यूपीपी की आप लगातार तैयारी करते रहिएगा, आपके सामने कोई और विकल्प ही नहीं है, आपको तैयारी करनी ही पड़ेगी, ठीक है। आप इस लेवल की तैयारी, आप अपने अपने स्तर पे इस लेवल की तैयारी बनाइएगा कि इसकी परीक्षा चाहे जब हो, हमारी एक सीट कंफर्म होनी चाहिए, हमें जो है हमारे बदन पे जो है वर्दी होनी चाहिए, बस और कुछ नहीं, है ना। इस तरीके की सोच आपके अंदर होनी चाहिए। और हाँ, जो लेखपाल भर्ती के लिए लगातार आप लोग परसेंटाइल पूछ रहे थे, कल जब विज्ञापन आया है तो उस विज्ञापन में कहीं भी परसेंटाइल और स्कोर कार्ड का नाम ही नहीं लिया गया है। उसमें लिखा गया है पेट में शामिल सभी कैंडिडेट, सभी महिलाएं जो एनएम की योग्यता रखती हैं, सभी लोग जो है मतलब मुख्य परीक्षा में आवेदन कर पाएंगे। मात्र पच्चीस रुपये आवेदन शुल्क रखा गया है। तो इससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जो है बैठाने की पूरी कवायद है आयोग की तरफ से। तो उसी तरीके से हमारे हिसाब से यहाँ भी होने वाला है। हमने आपको पहले भी बताया था, जिन्होंने पचपन से साठ के नंबर, पचपन से कुछ भी हो जाए, पचपन से साठ के बीच जिन्होंने नंबर, परसेंटाइल में नहीं कर रहा हूं, नंबर पचपन से साठ नंबर के बीच जिन्होंने भी पाया है वो अपनी तैयारी में पूर्णतः रहिएगा, क्योंकि आपको मौका जो मिलेगा वो 99.99% संभावना है कि आपको मौका दिया जाएगा, ठीक है। आपके पास चांसेज है। अब कोई कहे यार 50 परसेंटाइल पे, तो फिर ए, एक मात्र पॉइंट एक परसेंट चांस है कि 50 परसेंटाइल पर आपको मौका मिल जाए। 50 परसेंटाइल का मतलब कितना होता है, पैंतीस छत्तीस नंबर, तो फिर कराने का क्या मतलब रह जाएगा पेट, है ना। तो जो यहां भी जानिएगा, जो एनएम में जो है विज्ञापन करेंगे उसके बाद वहां से शॉर्ट लिस्टेड करेंगे। शॉर्ट लिस्टेड का मतलब फिर वहां पे जो है बाद में जब आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा तब आपको जो है <coughs> बाहर और अंदर करने वाली प्रक्रिया चलेगी, है ना। तो जिसका <coughs> वहां पे जो है गुणागणित चलेगा। उसी तरीके से शायद लेखपाल में भी आपको मौका दे दिया जाए कि सभी लोग फॉर्म डालें, शॉर्ट लिस्ट बाद में करें, ऐसा हो सकता है। लेकिन हमें लगता है पचपन से साठ के बीच वाला बच्चा पूरी तरह के, पूरी तरीके से सिक्योर है लेखपाल भर्ती के लिए। और आप एक सीट के लिए एक सीट की कवायद शुरू कर दीजिए, एक सीट आपको लेनी है बस, आपको कोई मतलब नहीं है। पेट में आप अच्छा नहीं कर पाए हैं, आप सत्तर पचहत्तर नंबर नहीं पाए हैं पेट में, तो आप जो है ऐसा मतलब कि मादा बनाइए, ऐसा दम बनाइए, ऐसा मेहनत कर दीजिए कि अब की बार जो है लेखपाल की परीक्षा में आप अस्सी के ऊपर मार दीजिए, आपको लेखपाल कोई नहीं रोक सकता अगर आप अस्सी के ऊपर चले जाते हैं, है ना। तो टारगेट अस्सी के ऊपर लेके चलिएगा और निश्चित रूप से एक पद आपके लिए है और आपके लिए ही रहेगा, ठीक है। इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। जो भी जानकारी आपको चाहिए मैंने आपको देने का कोशिश किया है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।